लोग कहते हैं वो चार हजार वर्षों तक जिये लोगों का कहना है कि इस पेड़ को अगस्त ने छे हजार साल पहले लगाया था इसे डोडा सेंपिगे कहते हैं ऐसा माना जाता है कि अगस्त मुनी ने इस लिंग के साथ अपने सुक्ष्म शरीर को यहीं छोड़ा था कांती सरोवर के थट पर योग विज्ञान की पहली दीक्षा दी गई थी उस जगा को कांती सरोवर कहते हैं कांती सरोवर यानी क्रपा की जील उसे क्रपा की जील नाम दिया गया था क्योंकि इस जील के किनारे पर पहला योग कारिक्रम हुआ था 12-15,000 साल पहले जब आदियोगी हिमाले के उपरीक शेत्रों में दिखाई दिये हजारों लोग वहाँ इखटा हो गए क्योंकि उनका व्यक्तित भी कुछ ऐसा था कि लोग आकर शेत्र होने लगे और लोग वहीं बैठ गए पर वो कुछ नहीं बोले उन्होंने आखें बंद की और वहीं बैठ गए लोग इंतजार करते रहे वो बस ऐसे ही महीनों तक वहीं बैठे रहे बिना हिले लोगों को समझ आया कि अगर कोई इस तरह बैठा है तो वो ज़रूर अपने शरीर और भातिक प्रकृती के परे होगा नहीं तो ऐसे नहीं बैठ सकता सिर्फ साथ लोगों को ये बात समझ में आई और वो वहीं बैठ गए भारत में इन साथ लोगों को आज सब्त रिशी या साथ दिव्य रिशियों के रूप में जाना जाता है उन्होंने उन्हें कुछ शुरवाती साथनाएं दी और कहा आप तैयारी करें फर देखते हैं एक दिन जब शिव का ध्यान उन पर पड़ा तब उन्होंने देखा कि ये चमकते हुए पातरों की तरह हो गए है जो आत्म ज्यानी है जब वो ऐसे चमकते हुए प्रानी देखता है तो वो चुप नहीं रह सकता शिव ने देखा ये लोग वाकई तैयार हैं और तब वो कांती सरोवर के तड़ पर बैठ गए और उन्होंने योग विज्यान की व्याख्या करनी शुरू कर दी इस विज्यान और इस ग्यान को आत्मसाथ करने के लिए और इसे अपने मानवी रूप का एक हिस्सा बना लेने के लिए वो लंबे समय के लिए हाइबरनेशन या सुशुपतावस्था में चले गए उन्होंने सबसे प्रमुक्रिषी जो हमारे लिए सबसे जादा महत्वून है जिन्होंने दक्षन की यात्रा करना चुना उन्हें अगस्तिमुनी के नाम से जाना जाता है उन्होंने जमीन के नीचे मौजूद एक स्थान में जाकर अपनी साधना करनी शुरू करती किमदंतियों का कहना है कि वो हजारों वर्षों तक उस जगा में हाइबरनेशन की स्थिती में रहे और फिर जब वो उससे बाहर आए तो उन्होंने उस ग्यान को पूरी तरह से अपने और अपने सिस्टम का एक हिस्सा बना लिया था तारकिक या बुद्धी के स्थर पर नहीं बलकि अपने खुद के मानव तंतर में गूंजने वाली एक प्रक्रिया के रूप में फिर उन्होंने दक्षन जाने के अपने मिशन को पूरा करने का फैसला किया और वो साथ रिशियों में सबसे प्रमुख बन गए क्योंकि उन्होंने भारती उप महाद्वीब के दक्षनी हिस्से में जबरदस्त जोश के साथ योग विज्ञान को फैलाया और जितना मैंने सुना है उन्होंने देश में शायद साथ सौ से अधिक आश्रम स्थापित किये जिनके लावा कई दूसरी छोटी जगाएं भी हैं पक्के आश्रम जहां साधना होती थी और उन्होंने उन स्थानों पर कोई गुरु स्थापित किये ताकि साधना ये चलती रहें उन्होंने देश भर में साथ सौ से अधिक आश्रम स्थापित किये ताकि आध्यात्म रोज मर्रा की जिन्दगी का एक हिस्सा बन जाए उनकी समझ की जो गहराई थी और जिस तरीके से उन्होंने अपना काम किया जिस उर्जा और बुद्धिमानी के साथ तो नोनों चीज़ें संभाली ये कई माइनों में बड़ा महामानवी है कई माइनों में अगस्तिय ऐसे हैं कि आप उन्हें करीब-करीब दक्षन भारतिय रहसिवाद का जनक कह सकते हैं अगस्ति के माध्यम से दक्षन भारत में योग का एक विशेश रूप सामने आया लोग कहते हैं कि वो चार हजार वर्ष तक जीवित रहे हमें नहीं पता कि वो चार हजार वर्ष जीवित रहे या नहीं पर निश्यत रूप से वो सामाने मनुष्यों के तुलना में बहुत जादा समय तक जीवित रहे अगर आप उनके जीवन में उनके द्वारा किये गए कामओं की मात्रा देखें तो ऐसा नहीं लगता कि वो सौ वर्षों में मर गया होんな कम से कम वो चार सो साल जीवित रहे होंगे क्योंकि उन्होंने इतने सारे काम किये हैं जिन्हें एक छोटी समय से हिमामे करना संभव नहीं है आज हम जेट विमान से और गाड़ी चला कर यहां वाँ जाते हैं समझिएगा हम कम समय में बहुत कुछ करने में सक्षम हैं पर अगस्त में पैदल चलते हुए इतनी सारी आत्राएं की कि किसी के लिए भी समानी इंसानी उमर में इतना सारा काम करना असंभव है पका वो बहुत लंबे समय तक जीवित रहे शायद 400 साल रहे होंगे या शायद 4000 साल या तो लोगों ने एक और जीरो जोड़ दिया होगा आखिरकार जीरो है पर उन्होंने अतनी ये काम किये थे ये अगस्त मुनी ही थे जिन्होंने कार्तिके के क्रोध पर खाबू पाया था कार्तिके शिव के पुत्र थे तो वो बहुत गुस्सा हो गए थे इसलिए वो अपने पिता से दूर जाना चाहते थे तो वो बड़े क्रोध में दक्षन की ओर चल पड़े और वो एक योद्धा बन गए कई माईनों में वो एक बेजोड योद्धा थे वो जीतते चले गए वो शाशन करने के लिए लोगों को नहीं हरा रहे थे उन्हें जो कोई भी अन्याय पूर्ण लगा वो उसका वद्ध करते चले गए क्योंकि उन्हें लगता था कि उनके माता पिता ने उनके साथ अन्याय किया है और वो अन्याय लाना चाहते थे जब आप गुस्से में होते हैं तो आपको सब कुछ अन्याय पूर्ण लगता है अगर गुस्सा आ जाये तो आपको हर चोटी चोटी बात पर लगेगा कि आपके साथ कोई बड़ा अन्याय हो रहा है तो उन्हें लगा कि दुनिया में बहुत अन्याय है तो इसलिए उन्होंने कई लोगों को मार डाला तो उन्होंने कई लड़ाईयां लड़ी हैं और वो दक्षिन की ओर बढ़ते चले गए यह अगस्त ही थे जिन्होंने उनके इस करोध को उनके आत्मग्यान का साधन बना दिया और अंतमेकार्तिकेय ने सुब्रमन्या में विश्राम पाया तो आखरी बार उन्होंने सुब्रमन्या में अपनी तलवार धोई और कुछ समय के लिए वहां बस गए और फिर कुमार परवत पर जाकर उन्होंने सीधे खड़े-खड़े महासमाधी ले ली कार्तिकेय के क्रोध को उनके आत्मग्यान के साधन में बदलने की ये महान कला ये अगस्त का ही काम था और दक्षन भारत के ये सभी सिध लोग वो सभी अगस्त की ही परंपरा से जुड़े हुए हैं एक तरह से हर वो चीज जो मैं कर रहा हूँ वो अगस्त के काम का ही एक छोटा सा विस्तार है उन्होंने एक जबरदस्त महल बनाया है हम उसमें बस एक और कमरा जोड रहे हैं क्योंकि उनके दक्षन भारतिय रहे स्वाद का एक अलग ही स्वाद है जो कि अगस्त मुनिंग की वज़ा से ही है तो उन्होंने बाकी 6 की तुलना में सबसे जादा बड़े क्षेतर को रुपांतरित करने का फैसला किया और उसे कई अलग गलत तरीकों से रुपांतरित किया उन्होंने ये पक्का किया कि आध्यात्न का एक तत्व हर किसी के जीवन में हो ये शायद अब कम हो रहा है पर फिर भी अगर आप इछली पीड़ी को देखें तो आज भी ये काफी हद तक मौजूद है यहां तक कि दक्षण भारत में या उत्रप्रदेश के दक्षण में कहीं भी आप एक साधारण किसान को भी देखें तो आप आएंगे कि एक साधारण किसान में भी अध्यात्न का कुछ तत्व है ये अगस्त का काम था ये एक ऐसी जगा है जहां आगस्त मौनी चले थे शायद वो इस मंदिर में भी गए थे या तो वो खुद या शायद उनके लोगों में से कोई एक क्योंकि इस लिंग की प्रकृति अगस्त के काम करने के तरीके से मिलती चुलती है तो या तो वो खुद, या उनके जैसे किसी व्यक्ती ने, या उनके सिलसले के किसी व्यक्ती ने इस लिंग की प्राण प्रतिष्ठा की है ये शुद्ध क्रिया है, यानि शत्प्रतिषत उर्जा का काम और कुछ भी नहीं, न कोई मंत्र, न कोई तंत्र, कुछ भी नहीं, ये 100% उर्जा का काम है, मैं भी ऐसा ही हूँ, बस यही एक चीज है जो मैं जानता हूँ, मैं सिर्फ उर्जा के आधार पर जीवन को एक आयाम से दूसरे आयाम में रूप अंतरित कर सकता हूँ, मैं कोई ज आप नहीं जानता, मैं कोई अनुष्ठान नहीं जानता, मैं कुछ भी नहीं जानता, बिना किसी अनुष्ठान के समझे की उर्जा को एक आयाम से दूसरे आयाम में बदलना, आपको पता है गुप्त काशी का क्या मतलब है, गुप्त यानी चुपा हुआ, काशी यानी आप व अगस्ति की दक्षण यात्रा के बारे में ऐसी बहुत सारी कहानिया है कि जब वो दक्षण की ओर जा रहे थे तब उनकी मुलाकात विंध्याचल से हुई विंध्या भारत में एक और परवत शंखला है जो हिमाले की तुलना में बहुत पुरानी परवत शंखला है हिमाले भूगर भी है जियोलोजिकल रूप से बहुत ही युवा परवत है तो विंध्याचल और जादा पुराना परवत है ये दुनिया के सबसे पुराने परवतों में से एक है तो सभी पहाड़ों के बीच हिमाले को पहाड़ों का राजा चुना गया था तो जब अगस्त दक्षन की ओर जा रहे थे तब विंध्याचल करोधित हो गए और उन्होंने अगस्त को रोक कर कहा आप ये कैसे कर सकते हैं? आप हिमाले को राजा कैसे बना सकते हैं? वो मेरी तुल्ना में सिर्फ एक बच्चा है आप उसे राजा कैसे बना सकते हैं? अब अगस्त जानते थे कि अगर एक परवत गुस्सा हो गया तो ये बुरा हो सकता है जब एक आदनी को गुस्सा आता है तब भी बहुत बुरा हो सकता है पर जब कोई पहाल क्रोधित हो जाए तो पता नहीं वो क्या करेगा अब अगस्त वहाँ बैठे तो विंध्याचल जो की एक बहुत बड़े भक्त थे उन्होंने अगस्त को प्रणाम किया तो अगस्त ने कहा बस ऐसे ही रहे वही रहे मैं दक्षन की ओर जाकर वापस आऊंगा फिर हम आपकी समस्या को समझेंगे तो विंध्याचल जो का रहा और अगस्त के वापस आने की प्रतिक्षा करता रहा अगस्त कभी वापस नहीं है अगली बार जब वो उत्तर गए तो वो दूसरे रास्ते से गए जगनात पूरी के रास्ते से सिर्फ विंध्याचल से बचने के लिए ताकि वो वश में रहे और जौला मुखी बन कर भटना जाए तो विंध्याचल बहुत छोटा रह गया वो छोटा है क्योंकि वो जोका हुआ है हिमालय उंचा है क्योंकि वो खड़ा है और अभी भी बढ़ रहा है कहीं भी है दक्कन के पठार में अगर आप यात्रा करें तो लगभग हर जगा आप गाउं में देखेंगे कोई कहेगा ये वो गुफा है जहां अगस्ति ने धान किया था ये वो इस्थान है जहां अगस्ति ने ऐसा किया था बी आर हिल्स के सभी स्थानों में जिसे बिली गिरी रंगन बेटा कहते हैं जो करनाटक में चामराजनगर जिले में स्थित है तो बी आर हिल्स में एक जगा है जहां एक सैंपिगे के पेड़ को क्या कहते हैं इस इंगलिश में क्या कहते हैं सैंपिगे चंपका कहते हैं क्या ठीक है ये एक बड़ा खुश्बुदार फूल होता है ये एक पेड़ लोग कहते हैं अगस्त मुनीने लगाया था ये पेड़ पक्का बहुत ही अविश्वसनी रूप से पुराना है ये पूरी तरह से गांटथार हो गया है और ये अपनी तरह के किसी भी पेड़ से बहुत पुराना दिखता है लोगों का कहना है कि इस पेड़ को अगस्त ने 6000 साल पहले लगाया था इसे डोड़ा कहते हैं डोड़ा सेंपिगे क्योंकि डोड़ा सेंपिगे यानि बड़ा सेंपिगे ये इतना बड़ा है और अगस्त ने ये पेड़ लगाया था और वो कुछ समय तक वहीं रहे थे कावेरी नदी में एक बीच का बिंदू है तो उन्होंने बिलकुल सटीक मद्धि बिंदू की पहचान की और अगस्त मुनी ने एक लिंग की प्राण प्रतिष्ठा की जो की मूल रूप से उन दिनों के किसी पारंपरिक मिश्रन और रेत से बना है तो ये एक रेत का लिंग है जो आज भी बरकरार है शारेरिक रूप से ही नहीं हर तरह से बरकरार इसे कावेरी की नाभी के रूप में देखा जाता है क्योंकि ये मद्धि बिंदू है और उन्होंने जो बनाया है काश मेरे पास यहाँ बिताने के लिए थोड़ा और समय होता पर यह धमा के दार है जैसे कि इसे कली बनाया हो और यह विश्वस्नी है यह हमारा वंच है ऐसा माना जाता है कि अगस्ति मुनी ने इस लिंग के पास अपना सूख्श्म शरीर छोड़ा था और अपने मानसिक शरीर या या मनो मैं कोश को कहां मुद्रे या विरुधनगर के पास कहीं एक जगा है जहां उन्होंने अपना बौधिक या मानसिक शरीर छोड़ा था पर उन्होंने कार्थिके की मदद ली और अपने भौतिक शरीर को कैलाश ले गए जहां शिव मौजूद थे और उसे वहाँ छोड़ दिया यह अंतसमय में चीजों को करने का एक शांदार तरीका है कैलाश मेरे लिए एक जबर्दस्त आध्यात्मिक पुस्तकाले की तरह है लोग कहते हैं यह शिव का निवास था यह शिव का निवास है इसका मतलब यह नहीं कि वो आज भी वहाँ बर्फर नाचते हैं इसका मतलब कि हर वो चीज जो थे इस जगा में वो निवेशित है नके वल वो बलकि हर कोई जो आया मेरे लिए सबसे महतो पूर्ण बात यह है कि अगस्ति मुनी ने हमें पता है कैलाश में अपनी उर्जा का निवेश किया था तो अगस्ति ने कैलाश के दक्षणी हिस्से में अपना सब कुछ निवेश कर दिया ये अविश्वस निया है, अविश्वस निया यानि बिल्कुल अविश्वस निया प्राकरतिय सांदर की दृष्टी से तो इसके लिए शब्दी नहीं है पर शक्ति और उर्जा की दृष्टी से भी ये बिल्कुल अदुल निया है तो अगस्तिया दक्षणी रहस्यवाद का स्त्रोत है मैं जो कुछ भी हूँ उसका स्त्रोत अगस्त मुनी ही है आप कह सकते हैं मैं बस उनका एक नाखूम हूँ जो फिल हाल आप के जीवन को गुरेदरा है तो तो बस्तिया एकृट्ट के जीवन को गुरेदरा है जो पुरेदरा है प्रस्तिया आपके लिक स्ट्रोत हिंग